Dear students, welcome back. India's foreign policy in globalized world, ये DSE के एक पेपर को मैं कोशिश कर रहा हूं। मुझे पता है कि कुछ लोग आपके, आप में से सेवनटीन्थ को एग्जाम दे चुके हैं, लेकिन बहुत लोग जो हैं ट्वेंटी सेकेंड को देंगे और भी यूनिवर्सिटीज में ये पेपर आगे आने वाला होगा। मेरे पास पहले टाइम नहीं था, सॉरी मैं आपको हेल्प नहीं कर पाया। अभी भी मैंने एक छोटी सी कोशिश की है, मतलब डिस्क्लेमर दे दूं कि मैंने कोई इस पे बहुत ज्यादा रिसर्च नहीं किया है, लेकिन शायद आपको थोड़ी बहुत फायदा ट्वेंटी सेकेंड के एग्जाम और अन्य यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स को भी हो जाए, उसके लिए एक कोशिश है। तीन साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं उसको एनालाइज करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे, गेस करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि आप थोड़ी बहुत आपको मदद हो। So let us begin three years paper analysis on India's foreign policy in globalized world. आइए सबसे पहले सिलेबस को समझने की कोशिश करते हैं। और क्यों समझना जरूरी है, क्योंकि इसी से आपको इसके जो वर्डिंग है उसको गौर से देखिए, क्वेश्चन आपको उसी से निकल के आएंगे। मैंने वो कोशिश भी यहाँ पे की है। आप जो ब्लैक में देख रहे हैं वो मेरी लिखी हुई है, वो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं उसको कैसे देखता हूं कि how it can be converted into question, वो एक प्रयास है। जो रेड में लिखी हुई है वो आपके सिलेबस है। सो, पहला जो देर आर सिक्स थीम, छह थीम है। सबसे अच्छी बात यह है कि अभी आपको छह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो हर थीम से एक क्वेश्चन रहेगा, ये एकदम लगता है मोस्ट प्रोबेबल है। तो आप हर थीम को एक एक करके यदि देखें तो उससे कैसा क्वेश्चन निकल के आ सकता है। पहला थीम है India's foreign policy from a post colonial state to an aspiring global power. ये ये कहता है कि आ, हम इंडिपेंडेंट हुए सत्तर साल लगभग पहले और अब एक राइजिंग ग्लोबल पावर है चाइना के साथ एशियन रीजन में, तो हमारी फॉरेन पॉलिसी कैसा रहा, क्या बदला इसके साथ में, और बदला तो किस फॉर्म में। लेकिन एक्चुअली जो इसमें क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो ऐसे बदलाव के तरफ कम है, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी ऐसी सत्तर साल में बदलती भी नहीं है बहुत ज्यादा। तो वो पूछते हैं कि factors affecting India's foreign policy, क्या फैक्टर्स हैं, क्या एलिमेंट्स कह लीजिए जो कि इसको अफेक्ट करता है, हमारे फॉरेन पॉलिसी को क्या डिटरमिन करता है। और जो दूसरी जो इसमें पूछते हैं वो ये है एलिमेंट्स और components of India's foreign policy. ये मैं आगे आपको और समझाऊंगा, यहाँ पे यहीं पे रुकते हैं। Factors and elements foreign policy के आपको पूछे जा रहे हैं। जो सेकंड थीम है वो है India's relation with USA and USSR, जो पहले था और अब उसका जो रसिया है जो कंट्री।
यहाँ पे दो जो मुझे समझ में आता है क्वेश्चन के लिए वो है how have we gone closer to USA in recent decades और उसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है ग्लोबल ऑर्डर पे भी और पर्टिकुलरली हमारा जो रीजनल साउथ एशिया की पॉलिटिक्स है उस पर उसका क्या असर हो रहा है। और जो रसिया से जो क्वेश्चन बन के आता है वो है how our relation become indifferent with Russia in last thirty years और उसका क्या इंपैक्ट हो रहा है पर्टिकुलरली साउथ एशिया के पॉलिटिक्स पे। तो ये दो इससे सब थीम आते हैं, उसी से क्वेश्चन पूछते हैं। India's engagement with China third theme है। अभी आपको पता है कि लद्दाख में किस तरह से हम एक दूसरे से आंखें तड़े रहे हैं, उसके बैकड्रॉप में हो सकता है कि आपको क्वेश्चन पूछा जाए। वैसे इसमें जो क्वेश्चन बनते हैं वो इस तरह के सब थीम है। Conflict and cooperation with China, हमारा कोऑपरेशन भी रहा है, ट्रेड काफी ज्यादा बढ़ा, चाइनीज सामान हम यूज कर रहे थे चाइना का ऐप, लेकिन अभी सब कर्टेल हो रही है। तो how growing stature of China affect our position influence, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि चाइना हमसे तेजी से आगे बढ़ गया, वो भी एशिया में ही है, तो जो पूरा जो ग्लोबल शिफ्ट हुआ नॉर्थ अटलांटिक से एशिया की तरफ, उसमें चाइना ने कहीं अपनी सुप्रीमेसी जमा ली, इंडिया को उसके नुकसान उठाना पड़ रहा है। How China affect our regional politics in South Asia, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइना का पाकिस्तान से रिलेशन, बांग्लादेश से रिलेशन, इवन नेपाल से रिलेशन हमें परेशान करता है और जो रीजनल पॉलिटिक्स हमारी है उसको इम्बैलेंस करता है। तो वो एक क्वेश्चन बनती है। ये चाइना की थीम पे है। चौथा थीम है इंडिया इन साउथ एशिया। जो हम अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सब साउथ एशिया के पर्सपेक्टिव में। आपको ये समझना चाहिए कि ग्लोबल पॉलिटिक्स में एक कंट्री का नेशनल इंटरेस्ट सबसे ज्यादा अफेक्टेड उसके नेबरहुड से होता है। हमें इससे ज्यादा परेशानी नहीं होती कि अमेरिका क्या कर रहा है या उधर इवन रूस क्या कर रहा है, क्योंकि वो हमारा बॉर्डर शेयर नहीं करता। लेकिन बांग्लादेश क्या कर रहा है, नेपाल क्या कर रहा, इवन श्रीलंका क्या कर रहा, पाकिस्तान क्या कर रहा, अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए साउथ एशिया की पॉलिटिक्स पे आपको ये थीम है, India in South Asia debating regional strategies. और हमारा जो फॉरेन पॉलिसी है वो बहुत ज्यादा जो रीजनल पॉलिटिक्स के डायनेमिक्स है उससे गाइडेड होता रहा है। यहाँ पे दो थीम निकल के आता है। इंडिया को साउथ एशिया में एक बिग ब्रदर के तौर पे सभी कंट्री देखते हैं और वो डर जाते हैं, एक एप्रीहेंसिव रिलेशन हो जाता है। इवन इवन नेपाल का भी, वो भी चाइना के करीब जाने लगता है क्योंकि उसको इंडिया से डर लगता है, क्योंकि ये इंडियन सब कंटिनेंट है। इंडिया एक तरह से ऐसा बिहेव करता है कि हमारे ही अंग कट कट करके तो तुम बने हो, तो उससे जो वो जो कटे हुए अंग वाले देश है वो घबरा जाते हैं, उनको लगता है कहीं इंडिया उसको अपने में एसिमुलेट ना कर ले। तो ये बिग ब्रदर सिंड्रोम सिंड्रोम है। और दूसरा इसमें थीम है कि इंडिया पाक का जो डायनेमिक्स है वो इसको अफेक्ट करता है। आपने देखा कैसे सार्क जो है वो बिल्कुल इनइफेक्टिव हो गई, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान में इतनी ज्यादा कन्फ्रंटेशन है कि कोई भी मल्टीलेटरल हो ही नहीं पाया कोऑपरेशन साउथ एशिया में। इसी तरह इंडिया चाइना का जो डायमेंशन है वो बहुत अब अफेक्ट कर रहा है, जो मैंने आपको अभी तुरंत कहा। तो ये इंडिया का पोजीशन साउथ एशिया में, इससे ये क्वेश्चन आ सकते हैं। पांचवा जो थीम है वो है India's negotiating style and strategy. ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि इंडिया मल्टी लैटरल फोरम जैसे डब्ल्यूटीओ में किस तरह से निगोशिएटिंग स्टाइल अपनाता है, या क्लाइमेट चेंज में कैसा इसका रहता है, क्या ये बहुत अड़ा रहता है अपने जिद पे, या डील ब्रेकर टाइप का है, या डील मेकर है, ये फैसिलिटेटर है कि ये ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करता है, ये जिद्दी तो नहीं है, प्रोएक्टिव है कि नहीं, इस तरह का जो उनका कैसा स्टाइल हमारा रहा है। ट्रेड में तो डब्ल्यूटीओ आ जाता है कि इंडिया का रोल क्या रहा है डब्ल्यूटीओ में, इन्वायरमेंट मतलब क्लाइमेट चेंज डिस्कशन में, टॉक में, और फिर सिक्योरिटी उसमें बेसिकली न्यूक्लियर पॉलिसी पे आ जाता है कि हमने कैसा रुख अपनाया है न्यूक्लियर पॉलिसीज या न्यूक्लियर वेपनाइजेशन पे। देन लास्ट जो टॉपिक है या थीम है वो India and the contemporary multipolar world. वैसे तो मैंने अपने एक क्वेश्चन में आईआर में कहा भी है कि मल्टीपोलर वर्ल्ड है नहीं, अभी कहना मुश्किल है, अभी यूएसए का स्टिल हेजमनी चल रहा है, लेकिन यदि मान भी लें कि बहुत सारे पावर अब राइज कर रहे हैं, यदि नॉन स्टेट एक्टर को ले लें, ईयू को, एशियन को, चाइना, इंडिया, ब्रिक्स, यदि ऐसा मान भी लें तो उसमें इंडिया का क्या पोजीशन है, क्या स्टेटस स्टेटस है। फाइनली यदि हम देखें इस लंबे डिस्कशन को, मैंने इतना ज्यादा इसलिए किया कि आपको थोड़ा हेल्प हो पाए किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो छह क्वेश्चन पूछेंगे, सभी से एक एक रहेगा, इसलिए आप सेकंड थीम पे आइए, India's relation with USA and USSR China. अब इसको चुनना होगा यूएसए या रसिया से, क्योंकि एक ही क्वेश्चन पूछना है। मुझे लगता है वो रसिया को हटा देंगे और यूएसए ही पूछेंगे, ऐसा मुझे लगता है। सो अब आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक करके देखने की कोशिश करते हैं। यदि हम फर्स्ट थीम देखें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है कि India's foreign policy from a post colonial state to an aspiring global power. ये जो थीम है इटसेल्फ ये एक क्वेश्चन है कि कैसे हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो एक नए इंडिपेंडेंट स्टेट जो कि फ्लेजलिंग स्टेट, मतलब कि जो अभी भी जन्म लिया, इसके बहुत सारे टीथिंग प्रॉब्लम है, जो जूझ रहा है फूड क्राइसिस से, अपने यहाँ जो जो नेशनल इंटीग्रेशन के इशू से, वहां फॉरेन पॉलिसी हमारी बहुत अलग थी। और अब जबकि हम एक रीजनल पावर के रूप में उभर चुके हैं, वर्ल्ड में जो है एक इकोनॉमिक ताकत के रूप में चौथे या पांचवें सबसे बड़े इकोनॉमिक कंट्री के रूप में जीडीपी के मुकाबले में देखें सबसे बड़े देश मतलब कि जनसंख्या में होने वाले हैं हम, और सेवेंथ लार्जेस्ट इन एरिया, और सॉफ्टवेयर की एक बहुत बड़ी जाइंट है, सर्विसेज में हमारा एक बहुत बड़ा मुकाम है, हमारा डायस्पोरा पूरे दुनिया में जो है इंडियन फैले हुए हैं। वैसे में हमारी फॉरेन पॉलिसी कैसे बदल गई है और उसके चैलेंजेस क्या हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जब हम अब प्रवेश कर रहे हैं थर्ड डिकेड में, तो कैसा है और रीजनल डायनेमिक्स कैसे हैं, साउथ एशिया में क्या क्या चेंजेस आ गए हैं, पाकिस्तान चाइना एक तरफ है, रसिया से हमारे रिलेशन जो है थोड़े खट्टे जैसे होते जा रहे हैं, यूएस के साथ हम क्लोज जा रहे हैं लेकिन उसके अलग ही चैलेंजेस हैं, टेंशन्स हैं, डायनेमिक्स हैं। इन सब में हमारी फॉरेन पॉलिसी कैसी होनी चाहिए या कैसे है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन इसमें। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है। 2019 में क्वेश्चन है, discuss the basic determinants of India's foreign policy in the light of changing time. तो क्या जो है डिटरमिन करता है, क्या फैक्टर्स हैं जो हमारे फॉरेन पॉलिसी को अफेक्ट करते हैं। जो मैंने अभी आपको बोला वो सारे जो हैं फैक्टर्स हैं, चाहे ज्योग्राफिक आप कह लीजिए, जियोपॉलिटिकल कह लीजिए, हमारा रीजनल कह लीजिए, हमारी सोशल जो स्ट्रक्चर है इंडिया की वो कह लीजिए, या जो हमारा पॉलिटिकल कल्चर है वो इफेक्ट करता है, लीडरशिप इफेक्ट करता है, जो टाइप ऑफ जो गवर्नमेंट है क्या स्ट्रांग है, वीक है, कोलिशन है, वो इफेक्ट करता है। और इसके अलावा जो जो ग्लोबल पावर स्ट्रक्चर है, जैसे अभी यूनिपोलर वर्ल्ड है जो मल्टीपोलरिज्म की तरफ बढ़ रहा है, बाइपोलरिटी खत्म हो गई है पोस्ट कोल्ड वॉर में, ग्लोबलाइजेशन का दौर है, नियो लिबरलिज्म पूरी दुनिया में छाई हुई है, ये सब इफेक्ट करता है हमारे फॉरेन पॉलिसी को। मल्टीलैटरलिज्म का जमाना है, रीजनल कॉपरेशन का जमाना है, हम एक ही साथ जी ट्वेंटी, जी सेवेंटी सेवन और इन सब के ब्रिक्स, इन सब रीजनल कॉपरेशन के मेंबर हम हैं, फ्री ट्रेड करते हैं डब्ल्यूटीओ जैसे प्लेटफॉर्म से, ये सारी चीजें अफेक्ट करती हैं हमारे फॉरेन पॉलिसीज को। ये क्वेश्चन है इसमें। And what are the essential, ये 2018 क्वेश्चन है, what are the essential elements of India's foreign policy. अब यहाँ पे रुक के जरा सोचिए कि एलिमेंट्स और फैक्टर्स में क्या फर्क है। एलिमेंट्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी यदि कोई बोले उसको आप सीधा ट्रांसलेट कीजिए क्या इसके कंपोनेंट्स हैं, मतलब क्या क्या इसमें शामिल होते हैं फॉरेन पॉलिसी में। तो एक तो फैक्टर्स हैं जो जो डिसाइड करते हैं कि फॉरेन पॉलिसी कैसा होगा। इसके अलावा कोर प्रिंसिपल्स होते हैं जिसके बेसिस पे कि हमारी फॉरेन पॉलिसी बनती है। जैसे इंडिया का लीजिए तो पंचशील है, नॉन अलाइंड मूवमेंट है, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट है, पीसफुल कॉपरेशन है, फास्टर इकोनॉमिक लेकिन इंक्लूसिव और इक्विटेबल ग्रोथ है, वर्ल्ड में इनकम एंड वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन इक्विटेबल हो, जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर हो वो है, इंडिया का अपना एक डिग्निफाइड स्थान हो, ये हमारी कोर प्रिंसिपल्स हैं। तो ये भी जो है एलिमेंट में शामिल हो जाते हैं। इसके अलावा हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, हमारे नेशनल इंटरेस्ट क्या है, उसका गोल क्या है, वो भी एलिमेंट में शामिल हो जाता है। तो ये पूछा जा रहा है what are the essential elements of India's foreign policy, how does it assist in India becoming a global power. Of course आप इसको लिख सकते हैं। Critically examine the major factors shaping India's foreign policy, ये तो रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इससे क्या निकल के आता है कि आपको बेसिकली जानना है कि फॉरेन पॉलिसी के क्या क्या फैक्टर्स हैं जिसके बेसिस पे फॉरेन पॉलिसी बनती है, क्या क्या कोर प्रिंसिपल्स हैं और हमारे नेशनल इंटरेस्ट के क्या ऑब्जेक्टिव हैं। जैसे हमारी टेरिटोरियल सॉवरेनिटी है, इंटीग्रिटी है, ये हमारा सबसे बड़ा गोल है। इसके अलावा हमें कोई आ, कमजोर ना समझे, हमारा एक डिग्निफाइड स्थान हो, ये हमारा एक एम है। और वर्ल्ड पीसफुल रहे, सब लोग कोएग्जिस्ट करें और सब मिल करके एक इक्विटेबल जस्ट वर्ल्ड ऑर्डर बनाए, ये भी हमारा गोल है फॉरेन पॉलिसीज का। Critically examine the major factor shaping India's foreign policy in the globalization era. मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा पूछ सकते हैं या ऐसा भी पूछ सकते हैं कि ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी या ग्लोबलाइज्ड एरा में हमारे फॉरेन पॉलिसी के क्या-क्या चैलेंजेज हैं, कैसे हम अपने फॉरेन पॉलिसी को बनाएं और क्या सिचुएशन है, उससे क्या चैलेंजेस निकल के आते हैं जिससे कि हम ग्लोबल पावर के रूप में उभर सकें। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
इंडो यूएस रिलेशनशिप से एक क्वेश्चन रहने की पूरी संभावना है। आपको पता है कि पोस्ट कोल्ड वॉर एरा में हम अमेरिका के काफी करीब चले गए हैं, जबकि कोल्ड वॉर एरा में हम रूस के या सोवियत रूस के काफी करीब थे। आइडियोलॉजिकली भी सोशलिज्म को हम अपनाते थे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सोशलिज्म को इंसर्ट किया गया, लेकिन अब हम नियो लिबरलिज्म को अपनाने लगे हैं 1991 के बाद से, और एक तरह से रूस से कटे-कटे से हैं। उससे हमारी जो है रीजनल चैलेंजेस बढ़ गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है बहुत पुराना एली रहा है यूएसए का, और चाइना जो है रूस के करीब जा रहा है। ये दोनों हमसे एडवर्सेरियल रिलेशन है, इससे हमारी जो है फॉरेन पॉलिसी के डायनेमिक्स या चैलेंजेस बढ़ जाते हैं। अब आइए क्वेश्चन पे। 2019 में क्वेश्चन है, examine the economic and security dimension in Indo US relation in the context of global political scenario. तो आप जानते हैं इसके दो डायमेंशन हैं इंडो यूएस रिलेशन के, एक इकोनॉमिक है जिसमें ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत तेजी से बढ़ रहा है। दूसरा सिक्योरिटी डायमेंशन है, जैसे कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है जो साथ मिल करके जैसे हम लोग आ, ये करते हैं, मालाबार एक्सरसाइज को बोलते हैं, नेवल फोर्सेस की एक्सरसाइज होती है, आर्म्स की जो सप्लाई हम आ, लेते हैं यूएस से और आर्म की वेपनाइजेशन की टेक्नोलॉजी लेते हैं, ये सारी जो है सिक्योरिटी डायमेंशन। इसके अलावा अमेरिका हमें हेल्प करता है यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल में, वो परमानेंट मेंबर बनने के डायरेक्शन में भी उसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर की जो समस्या है और हमारी जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, चाइना और पाकिस्तान से जो खतरा है, उसमें भी अमेरिका का बहुत बड़ा रोल है और उसके रिलेशन का उस पर भी असर पड़ता है। 2018 में जो क्वेश्चन है वो है critically analyse India's US relation in India US relation in contemporary times. इसके बहुत सारे डायमेंशंस हैं। ये आपको देख के तो लगेगा, जैसा मैंने आपको बताया कि हम बहुत क्लोज चले गए हैं यूएसए के, काफी हमारी दोस्ती है, लेकिन फिर भी इसमें आप देखेंगे समय समय पे बहुत सारे टेंशन्स, बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं। अमेरिका कभी बहुत ही गलत बयान भी करता है, इवन ट्रंप ने भी अमेरिका इंडिया के बारे में कभी कभी कुछ से कुछ कह दिया, like filthy country and others, और कई जगह पे वो जो है हमारे इंटरेस्ट को काटता हुआ भी नजर आता है, क्लाइमेट चेंज हो या अदर मल्टीलेटरल फोरम पे, डब्ल्यूटीओ में। तो हमारी अमेरिका से जो दोस्ती है वो कई तरीके से उसमें हमें हानि भी है। जैसे एक तो रूस जो है हमसे नाराज हो रहा है, रूस का इफेक्ट जो है वो चाइना पे पड़ता है क्योंकि रूस और चाइना काफी करीब आ रहे हैं। रूस जो है वो पाकिस्तान से भी दोस्ती बढ़ा रहा है। तो हमारे रीजनल जो डायनेमिक्स है उसमें रसिया से रिलेशन बहुत हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अमेरिका हमसे बहुत डिस्टेंट है, उसका इम्पैक्ट उतना ज्यादा यहाँ पे नहीं होगा फिजिकली, तो उससे एक तरह से हमें लगता है कि नाम की जो पॉलिसी हो हमारे लिए अभी भी बहुत ही रिलेवेंट है। दोनों से हमें बराबर डिस्टेंस यदि हम रखें, रसिया क्योंकि एक अलग आइडियोलॉजी को अपनाता है और नियो लिबरल जो है अमेरिका है, तो बीच बीच में रहना चाहिए। तो ये सबको मिला करके आपको इस तरह के आंसर को लिखना चाहिए कि हमारे उसके डायमेंशंस क्या हैं, उसमें टेंशन एंड चैलेंजेस भी हैं और बहुत सारे उसमें जो है फेवरेबल पॉइंट भी हैं, खास करके इकोनॉमिक, इन्वेस्टमेंट, ट्रेड रिलेटेड। 2017 में क्वेश्चन है, India's growing proximity to USA is reshaping the politics of South Asia. ये तो मैंने अभी आपको जो बताया, जितना ही हम करीब जाएंगे अमेरिका के, उतना ही हमें साउथ एशिया में कुछ प्रॉब्लम झेलना होगा। चाइना हमसे उतना ही स्ट्रेंज्ड होगा, रसिया उतना ही हमसे दुखी होगा, रसिया पाकिस्तान चाइना को उतना ही करीब जाएगा, उससे हमें साउथ एशिया में प्रॉब्लम हमारी बढ़ेगी। तो इस पे जो है फोकस करने के लिए कहा गया है। तो यदि मेरा गेस माने तो discuss the growing closeness in Indo US relation in the context of changing world order, जो ग्लोबलाइज्ड और एरा जिसमें यूएस एक हेजमन है, and its impact of regional politics of South Asia, क्या हमारे लिए चैलेंजेस बढ़ा देता है और कैसे इससे यूएस इंडिया रिलेशन में भी टेंशन एंड चैलेंजेस आते हैं, इसका जिक्र जो है आपको करना चाहिए। शायद उस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए। यदि हम इंडिया रसिया के रिलेशन पे देखें तो वो एकदम अपोजिट है जो इंडिया यूएसए। पहले हम बहुत स्ट्रेंज थे, हमारा टेंस रिलेशनशिप था कोल्ड वॉर के टाइम में यूएसए से, अब वो बहुत मधुर हो गया है, बहुत क्लोज हम चले गए हैं, कुछ ज्यादा ही क्लोज लोग कहते हैं। और रसिया जो कि यूएसएसआर उसका जो पुराना अवतार था, उससे हमारी इतनी गहरी दोस्ती थी। आप याद कीजिए इंदिरा गांधी के टाइम में 1971 में कैसे रसिया ने हमें हेल्प किया था जब बांग्लादेश वॉर हुआ था, और अब हम कितना इंडिफरेंट हो गए हैं पुतिन के टाइम में रसिया से, मतलब ऑलमोस्ट हमारा कोई खास नाता नहीं रह गया है, केवल कुछ आर्म्स वार्म्स जो सप्लाई करने की जो है वो है, ट्रेड भी बहुत थोड़ा उसके साथ में है। तो इस पे क्वेश्चन पूछते हैं 2019 में है, comment upon the changing nature of India's relation with Russia since last three decade. मतलब कोल्ड वॉर खत्म हुए हुए 30 साल हुए हैं, तो कोल्ड वॉर के खत्म होने के साथ ही रसिया के साथ हमारा रिलेशन कितना इंडिफरेंट हो गया, चेंज हो गया, इस पे आपको रोशनी डालनी है। 2018 में Russia is increasingly tilting towards China and Pakistan, elaborate the security challenge for India. Again वही साउथ एशिया में हमें बहुत प्रॉब्लम होगी यदि रसिया चाइना पाकिस्तान से जैसे करीब होते जा रहा है, उसको अपनी मिसाइल एंड अदर टेक्नोलॉजी दे रहा है और चाइना से भी क्लोज हो रहा है, तो ये जो ट्रायंगल बन रहा है रसिया चाइना पाकिस्तान, वो हमारे लिए एक मुसीबत का सबब है साउथ एशिया में। इस पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है। और यहाँ पे चाइना रसिया से हमारा रिलेशन जो पुराना बहुत अच्छा था, यदि वैसा रहता तो हमें बहुत आसानी होती, लेकिन शायद कहीं ना कहीं हम बैलेंस लूज कर चुके हैं और हम काफी ज्यादा झुक चुके हैं नियो लिबरलिज्म जो पॉलिसी और अमेरिका के तरफ हम लोग चले गए हैं। 2017 में क्वेश्चन है India Russia relation have undergone a change, तो वही क्वेश्चन है जो, जो 2019 में है कि कैसे इसमें सी चेंज आ गया, कैसे इंडिफरेंट हो गया, डिस्कस। मेरी इसमें गेस क्या है कि how changing nature of Indo Russia relation affecting politics of South Asia. Again वो आपको साउथ एशिया पे आपको फोकस करना चाहिए, नहीं भी पूछे तब भी फोकस करना चाहिए कि जो चेंजिंग जो हमारा इंडिफरेंट रिलेशन हो गया है, बहुत अच्छा नहीं रह गया, ऑफ लोट ऑफ लेट बहुत कम हो गया है रिलेशनशिप, क्लोजनेस बहुत कम हो गई है, उसका असर जो है साउथ एशिया जैसा, क्योंकि वो पाकिस्तान के करीब जा रहा है, चाइना के करीब जा रहा है, तो उससे हमें बहुत ही एक तरह का लॉस हो रहा है। यहाँ पे नॉन अलाइनमेंट से भी आप इसको जोड़ सकते हैं कि यदि हम नाम की पॉलिसी अपनाते, अभी भी हम यदि नॉन अलाइंड रहते रसिया जो कि एक अलग ही आइडियोलॉजी को अपनाता है रसिया चाइना, और अमेरिका जो नियो लिबरल अपनाता है, यदि उसके बीच में हम तटस्थ होते, हम जो है न्यूट्रल होते, उतना ज्यादा हम नहीं चले आते, तो शायद रसिया से हमारा और मधुर संबंध होता और चाइना से भी थोड़ा शायद मधुर होता, उससे हमें साउथ एशिया में थोड़ा ज्यादा फायदा होता। अब हम देखते हैं जो नेक्स्ट थीम है वो है इंडियाज एंगेजमेंट विद चाइना। इसमें जो तीन साल के क्वेश्चन है, examine the areas of conflict and cooperation in Indo China relationship. ये तो आप जानते ही हैं कि कंफ्लिक्ट भी रहा है, अभी अभी तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। 1962 में हमने उसे वॉर भी लड़ा है, उसके बाद भी काफी डिफिकल्टीज रही हैं बॉर्डर पे, लेकिन कोऑपरेशन भी काफी रहा है, पर्टिकुलरली ट्रेड में, इन्वेस्टमेंट में और टेक्नोलॉजी में। तो अब वो जो है बदल रहा है। 2018 में है discuss major challenges confronting India China relation, ये तो बहुत ही run of the mill question है, रिपीटेड है। 2017 में है China's growing stature in world politics is likely to undermine India's influence. मैं आपको सिलेबस डिस्कस कर, करते समय मैंने बता दिया है कि कैसे इंडिया चाइना एक ही बास्केट में आते हैं, एशिया का राइजिंग पावर, लेकिन यदि हमारे कंपैरिजन में वो इतना ज्यादा बढ़ जाएगा तो फिर हमारी जो है पोजीशन वो अंडरमाइन होगी ग्लोबल ऑर्डर में। तो इस तरह से ये चैलेंज है। मुझे लगता है कि इस पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि discuss the impact of conflictual relationship, मतलब जो कन्फ्रंटेशन के रिलेशनशिप है with China on India's regional politics in South Asia. आप सोच रहे होंगे कि सर बार बार साउथ एशिया पे क्यों आ जाते हैं। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आपको क्वेश्चन कोई भी पूछे, चाहे चाइना के साथ, रसिया के साथ, यूएसए के साथ, आप उसको लिंक जरूर कीजिए, चाहे पूछे चाहे नहीं पूछे, कि उसका असर साउथ एशिया में जो आपका रीजनल पॉलिटिक्स है उसके डायनेमिक्स पे क्या असर पड़ता है, खास के इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन के डायनेमिक्स पे, इंडिया चाइना के रिलेशन के डायनेमिक्स पे उसका क्या असर पड़ता है। ये इसलिए जरूरी है, मैं फिर से आपको रिपीट कर रहा हूं कि हमारे फॉरेन पॉलिसी का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ये है कि हम अपने नेबरहुड में सेफ रहें, सिक्योर रहें। खतरा उससे होता है जिससे आप बॉर्डर शेयर करते हैं, जो आपका बॉर्डर शेयर नहीं करता उससे आपका रिलेशन उतना एडवर्सरियल भी हो तब भी उतना कोई इमीडिएट इफेक्ट नहीं पड़ता है। इसीलिए हम साउथ एशिया के डायनेमिक्स पे ज्यादा आ जाते हैं। अब तो ये थीम बिल्कुल साउथ एशिया पे ही है जिसपे मैं बार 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 फोकस कर रहा हूँ, डिबेटिंग रीजनल स्ट्रेटजी। इस पे पूछे जा रहे हैं 2019 में, how does terrorism impact regional security in South Asia. Terrorism बहुत बड़ा मुद्दा है, अफगानिस्तान में अल कायदा है, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म पाकिस्तान से हम लोग झेलते हैं, इवन श्रीलंका में टेररिज्म जो लिटे हुए उसमें हमने राजीव गांधी जी को खो दिया। तो ये सारी जो मुसीबत है, इवन बांग्लादेश से भी, इवन नेपाल में भी जो है टेररिज्म का, यहाँ से टेररिस्ट जो है वो नेपाल में छिप जाते हैं। वहां पे हमारा प्लेन हाईजेक हुआ था आई सी एट वन फोर, आपको याद होगा, जिससे कि कितनी बड़ी टर्मोइल हमारे कंट्री को हुई थी।
तो discuss India's strategies to counter state sponsored terrorism, ये इस पे आप काफी चीजें लिख सकते हैं। 2018 में क्वेश्चन है, critically analyse India's foreign policy challenge vis-a-vis its South Asian neighbour. इस ये ट्विस्टेड लैंग्वेज पे मत जाइए, इसका कहने का मतलब ये है कि हमारी जो रीजनल साउथ एशिया की जो पॉलिटिक्स है उसके लिए उसका हमारे लिए क्या चैलेंज है। हमारे फॉरेन पॉलिसी के लिए सबसे बड़ा चैलेंज, मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, वो आपके नेबरहुड में है। उसमें चैलेंज क्या है, इंडिया पाकिस्तान जो तीन बार वॉर लड़ चुके हैं, वो हमारे हमें स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हमें वहाँ झेलना पड़ता है। वहाँ पे टेररिस्ट अपना बेस बनाते हैं, इवन वो अलकायदा को भी सपोर्ट कर देता है। जम्मू कश्मीर, कश्मीर में खासकर कश्मीर वैली में वो अलगाववाद के को बढ़ावा देता है, वहां पे भी टेररिस्ट टेररिज्म में उसका हाथ होता है। कहीं भी इवन खालिस्तान जब हुआ था तब भी पाकिस्तान, ऐसा होता ही है, जो आपका पड़ोसी होता है वो आपके, यदि आपके यहाँ कोई डिस्प्यूट हो तो उसमें वो साथ देगा जो आपके अगेंस्ट में लड़ रहे होते हैं। तो ये एक डायनेमिक्स है। फिर इंडिया नेपाल का भी डायनेमिक्स, नेपाल काफी क्लोज चला गया है चाइना के, वहां माओवादी जो है वो बढ़ रहे हैं। इवन जो बांग्लादेश भी अब हमसे बहुत इंडिफरेंट हो गया, जबकि हम लोगों ने उसको आजाद कराया है, वो मुस्लिम कंट्री है, वहां भी काफी इशू को लेके वाटर डिस्प्यूट से लेकर के और रोहिंग्या, बहुत सारे टेंशन है जो कि हमें बांग्लादेश से भी दूर करते हैं। एक बिग ब्रदर की छवि है जो मैंने आपको बताया। तो हमारी फॉरेन पॉलिसी चैलेंजेस बहुत ज्यादा, इससे हम वीक होते हैं। और उसमें जब चाइना कूद पड़ता है जो बहुत बड़ा पावर है, रसिया कूद पड़ता है जो बहुत बड़ा पावर है, और यूएसए कूद पड़ता है अपने इंटरेस्ट से, वो ऐसा कहता है कि हम आपको पाकिस्तान से सुलह करवा देंगे, चाइना से करवा देंगे, लेकिन उसका अपना इंटरेस्ट होता है। तो ये सब मिल करके काफी हेडी पॉलिटिक्स बनाता है साउथ एशिया को, जो हमारे फॉरेन पॉलिसी चैलेंज है। 2017 में है India India's image as big brother is a major challenge for cooperation in South Asia. ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया सिलेबस के टाइम में। सार्क इसलिए केवल फेल हो गया कि दो कारण से, एक कि कोई भी कंट्री जो है इंडिया के सामने ठीक से बात ही नहीं कर पाता है, वो डर जाता है, उसको इंटिमिडेशन हो जाती है कि ये तो इतना बड़ा ब्रदर है, और इंडिया पाकिस्तान में इतना ज्यादा झगड़ा होता है कि कोई भी मिल करके मल्टीलेटरल हो ही नहीं सकता, इसलिए सार्क फेल कर गया। यहाँ पे मेरा गेस है कि discuss India's foreign policy challenges in the regional politics of South Asia, और यही मैं अभी पांच मिनट से आपसे डिस्कस कर रहा हूं कि क्या हमारे चैलेंज हैं साउथ एशिया के पॉलिटिक्स में। अब आगे बढ़ते हैं। यदि हम इस इंटरेस्टिंग थीम को देखें जो पेनल्टीमेट थीम है, मतलब सेकंड लास्ट है, तो India's negotiating style and strategy, मतलब मल्टीलेटरल फोरम खास करके ट्रेड में, डब्ल्यूटीए, एनवायरनमेंट, क्लाइमेट चेंज में और सिक्योरिटी रेजिम जो न्यूक्लियर जो रेजिम है उसमें हमारा कैसा जो है निगोशिएटिंग स्टाइल कैसा रहा है मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में हम कैसे पेश आते हैं, कैसे दिखते हैं। आपको पता है ना, जब ग्रुप में दस लोग शामिल होते हैं तो आप कह सकते हो अरे यार ये तो आदमी बहुत जिद्दी है, तो मानेगा ही नहीं। फिर दूसरे को आप कह सकते हो नहीं नहीं ये तो हमेशा जो है कुछ ना कुछ ऐसा प्रोएक्टिव दिखाता है, बहुत अच्छा है, ये कुछ ना कुछ मान ही लेता है बात। कोई जो है लीडर बन जाता है। तो उस टाइप का इंडिया का क्या इमेज है, क्या स्टाइल है, क्या स्ट्रेटजी है इस पे।
2019 में क्वेश्चन है discuss India's growing role in WTO as an emerging economy in the twenty first century. आप अच्छे से जो है इंडिया और डब्ल्यूटीओ पढ़ लीजिए, नेट पे पूरे बिखरे हुए हैं, मैंने आपके लिए थोड़ा बहुत पढ़ा है, यदि मौका मिला तो शायद मैं आपको कुछ और बता पाऊं। तो इंडिया का रोल खासकर एक लाइन केवल आप समझ लीजिए कि इंडिया डब्ल्यूटीओ में बहुत मुखर है, जी ट्वेंटी के फोरम से जो है वो वहां अपनी बात रखता है और वहां पे इंडिया को सबसे अधिक परेशानी होती है कि एग्रीकल्चर में जो एक्सपोर्ट होती है वहां पे इंडिया अपना पांव अड़ाता है, क्योंकि उसको लगता है कि यदि वहां पे वो बात मान ली तो हमारा जो फार्म सेक्टर, अभी आप देख रहे हैं कैसे किसान लोग जो हैं वो आंदोलन कर रहे हैं, वो डब्ल्यूटीओ में जो प्रोविजन है उससे तो और ये बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि वो सब्सिडी को खत्म करने की बात करता है। तो एग्रीकल्चरल सब्सिडी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। सर्विसेज में, सर्विसेज के ट्रेड में इंडिया को लगता है कि बहुत इक्विटेबल डब्ल्यूटीओ ने नहीं रखा है, और इंडिया को लगता है कि डेवलप्ड कंट्री अभी भी जो है अपने एग्रीकल्चर और अपने सर्विसेज को बहुत प्रोटेक्शन देते हैं, और इंडिया और डेवलपिंग कंट्री को कहते हैं कि अपना मार्केट ओपन करो और सब्सिडी बंद करो। ये मेन जो है स्टम्बलिंग ब्लॉक हो गया है डब्ल्यूटीओ में इंडिया का। जहां तक नेक्स्ट क्वेश्चन है उस पर आएंगे तो हम थोड़ा क्लाइमेट चेंज पे भी चर्चा करेंगे। डब्ल्यूटीओ पे ये है 2018 में है discuss India's strategies for protecting its trade interest in WTO. तो वही है, हमारी ट्रेड इंटरेस्ट सर्विसेज में है, वहां पे इंडिया अपनी बात रखता है, और एग्रीकल्चर सब्सिडी को लेकर के जो है बहुत बड़ा मुद्दा है जिसमें कि सभी डेवलपिंग कंट्री इंडिया के साथ होते हैं। Discuss India's nuclear policy, second question है 2018 में दो क्वेश्चन पूछा था। न्यूक्लियर पॉलिसी सिंस इंडिपेंडेंस, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप आराम से पढ़ सकते हैं। आपको पता है कि 1968 में न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी हुई थी, एनपीटी इंडिया ने साइन नहीं किया था। इंडिया ने comprehensive test ban treaty CTBT को भी साइन नहीं किया, क्योंकि इनका कहना था कि ये हैव और हैव नॉट, जो न्यूक्लियर हैव्स है और न्यूक्लियर हैव नॉट है उसके बीच में एक खाई पैदा करता है, ये इक्विटेबल नहीं है, जस्ट नहीं है। क्यों मतलब कि एक रोक हो जाना चाहिए कि जो न्यूक्लियर है वही केवल आगे टेस्ट करता रहे और जो नॉन न्यूक्लियर है वो कभी ना बनाए। इसलिए इंडिया ने दो बार अपनी न्यूक्लियर टेस्ट की, लेकिन उससे कोई फायदा हुआ नहीं, क्योंकि पाकिस्तान भी न्यूक्लियर हो गया बहुत जल्द और चाइना तो बहुत बड़ा न्यूक्लियर कंट्री है ही, तो हम दो दो न्यूक्लियर कंट्री से घुरे घिरे हुए हैं। एक तरह से सिक्योरिटी डिलेमा है। न्यूक्लियर न्यूक्लियर वेपन होने के चलते इंडिया पाकिस्तान में इंडिया पाकिस्तान में पैरिटी आ गई, जो कि कभी पहले नहीं था। यदि कन्वेंशनल वॉर हो, दो आपस में आर्मी लड़े तो पाकिस्तान कोई मैच नहीं है, लेकिन न्यूक्लियर वॉर में चूंकि कोई विनर कोई लूजर नहीं होता, दोनों बर्बाद होते हैं, इसलिए इंडिया पाकिस्तान अब बराबर हो चुका है। एक तरह से हमें सिक्योरिटी डिलेमा है। तो ये न्यूक्लियर पॉलिसी पे है। Do you think India's nuclear weaponization has enhanced its national security? वही अभी चर्चा कर रहे थे, नहीं बढ़ा है, वो सिक्योरिटी डिलेमा है, हमारी सिक्योरिटी वहीं के वहीं रह गई न्यूक्लियराइजेशन होने से भी। देन 2017 में नोट्स पूछे हैं इंडियाज रोल इन डब्ल्यूटीओ, ये तो मैं बार बार चर्चा कर रहा हूँ। Climate change negotiation and India's role. अब यहाँ पे दूसरा एनवायरनमेंट पे आई, आपको पता है कि रियो में 1992 में वर्ल्ड समिट हुआ था, उसके बाद फिर बहुत सारे जो हैं वो कॉन्फ्रेंस और पार्टीज होते रहे, जो पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है 2015 में, क्योटो प्रोटोकॉल उसके पहले 1997 में बहुत इंपॉर्टेंट था।
तो उसमें इंडिया का कहना यह है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका कहना है कि सभी को मिल करके हमें इन्वायरमेंट से कार्बन को कंट्रोल करना है, लेकिन इसमें डेवलप्ड कंट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है, उनको पैसा ज्यादा खर्च करना चाहिए क्योंकि उन्होंने हिस्टोरिकली इन्वायरमेंट को ज्यादा पॉल्यूट किया है अपने डेवलपमेंट के लिए। उनकी जो डेवलपमेंट आज हुई है, उनकी जो पर कैपिटा इनकम है, उनकी जो पर कैपिटा कार्बन यूटिलाइजेशन है, वो डेवलपिंग कंट्री से कई गुना ज्यादा है और उन्होंने पॉल्यूट करके एटमॉस्फेयर एनवायरनमेंट को वो डेवलपमेंट किया है, इसलिए उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि अब वो जो है ज्यादा वो कंट्रीब्यूट करें, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करें, पैसे दे डेवलपिंग कंट्री को और डेवलपिंग कंट्री को थोड़ा और पॉल्यूट करने दे, इसको क्रूड लैंग्वेज में बोलिए तो। इस पे यूएसए और उन विवाद करते हैं कि भाई ये कोई बात हुई क्या, पहले हमने पॉल्यूट किया तो अब तुम पॉल्यूट करोगे, राइट टू पॉल्यूशन, यही सब चलता है क्लाइमेट चेंज निगोशिएशन में, आप पढ़ सकते हैं। बट बेसिकली बात इतनी है। मेरा गेस इसमें क्या है, discuss the challenge changes in India's negotiating style and strategies in multilateral forums and intergovernmental organization in recent time. अभी खास करके पिछले पांच दस सालों में बहुत चेंजेस आया है। पहले इंडिया बहुत एक अड़ियल अकड़ू टाइप का कंट्री जैसा दिखता था, नाम के through non align movement, G seventy seven लेकर के न्यू मतलब अपनी बात रखना, हर जगह अटका देना, डब्ल्यू टी ओ हो, गैट हो, चाहे क्लाइमेट चेंज हो। लेकिन अब जो है काफी प्रोएक्टिव हो गया क्योंकि इंडिया एक रिस्पॉन्सिबल रीजनल पावर हो गया है, तो वो एक प्रोएक्टिवली जो है वो सॉल्व करने की डील मेकर हो गया है, डील ब्रेकर नहीं रहा है। तो ये थोड़ा हमारा चेंज हुआ है, वो आप निगोशिएटिंग स्टाइल हम देख सकते हैं और क्यों ऐसा हुआ है इस पे भी चर्चा कर सकते हैं। यदि हम फाइनल टॉपिक देखें, India and the contemporary multipolar world, इसमें तो ये है कि आप जानते हैं कि एक पूरी मैंने वीडियो बनाई है इमर्जिंग पावर, वो आप देख सकते हैं, वो मैंने दूसरे सेमेस्टर के लिए बनाया था। तो इंडिया को उसमें आप देख सकते हैं कि कैसे जो है जो यूएसए है, ईयू है, एशियन है, चाइना है, ब्रिक्स है और इंडिया, ये सब जो है पावर है, जिसमें कि यूएसए बहुत आगे है, हेजमन है, चाइना उससे पीछे है लेकिन सेकंड पे है, और बाकी सब राइजिंग है, कुछ स्टेट है कुछ नॉन स्टेट है। उसमें इंडिया का क्या पोजीशन है उससे क्वेश्चन पूछते हैं। दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन है, do you think that NAM non alignment movement as a principle of India's foreign policy is a viable response to contemporary economic, political and strategic world structure? कहने का मतलब ये है सिंपल कि क्या नाम की पॉलिसी या प्रिंसिपल आज भी इंडिया के फॉरेन पॉलिसी के लिए कोई अहमियत रखता है कि नहीं? इसका जवाब आपका होना चाहिए यस यस यस। आपको कहना चाहिए रखता है। इनफैक्ट मैं आपको अभी यही बता रहा था कि रसिया इसलिए बहुत नाराज है इंडिया से क्योंकि वो एकदम बिल्कुल नियो लिबरल कैंप में चला गया, आइडियोलॉजिकली भी एकदम इसने 180 डिग्री टर्न ले लिया। कोल्ड वॉर के टाइम में हम सोशलिस्ट कंट्री थे, हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में भी जो है सुधार करके उसको सोशलिस्ट कंट्री बना दिया।
और हम इतना ज्यादा सेकुलरिज्म, सॉरी सोशलिज्म के तरफ गए, अब काफी सारे जो हमारे प्रोग्राम 20 पॉइंट प्रोग्राम हो, बैंक नेशनलाइजेशन हो, चाहे स्टेट स्पॉन्सर्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, अब हमने पूरा टर्न लेकर पूरा नियो लिबरल हमने कर लिया, कैपिटलिज्म को अपना लिया। तो आइडियोलॉजिकली भी एक हमारा जो है मतलब टॉपसी टर्वी रहा है। तो उसको लेकर के रसिया, चाइना ये सब थोड़े एप्रीहेंसिव हो जाते हैं, खासकर रसिया जो हमारा इतना पुराना दोस्त था। तो नाम होने से अच्छा रहता कि हम बीच बीच में रहते, तटस्थ रहते, न्यूट्रल रहते, ना ही हम बहुत वेस्टर्न वर्ल्ड के करीब जाते, ना ही हम ईस्टर्न वर्ल्ड से इतना इंस्ट्रेंस्ड होते रसिया और चाइना से, तो अच्छा होता। तो इसलिए नाम अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए नहीं कि वर्ल्ड बाईपोलर है, इसलिए क्योंकि ये यूनिपोलर है, इसमें भी नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। 2018 में है notes relevance of NAM in post cold war era, जो अभी बोल रहे थे वही है, यस यस यस, अभी भी बहुत रिलेवेंट है, लेकिन हम लोग उसका दामन छोड़ते जा रहे हैं, ये आपको लिखना चाहिए। 2017 में है critically evaluate India's position in contemporary multipolar world, ये सही क्वेश्चन है जो इसमें पूछा जाना चाहिए, जो जो मैंने अपने वीडियो में, पूरे वीडियो में मैंने बताया है, आप उस वीडियो को खोज सकते हैं, इमर्जिंग पावर सेंटर करके वो वीडियो है, जिसमें यह है कि इंडिया भी एक राइजिंग पावर है, लेकिन इसके अपने बहुत सारे चैलेंजेज हैं। मल्टीपोलर वर्ल्ड कहना भी गलत है, यूएसए अभी भी इसका हेजमन है, और जो सबसे ज्यादा राइजिंग पावर अभी हो रहा है वो चाइना हो रहा है, और इंडिया का कंपटीटर है, उससे उसका कन्फ्रंटेशन बॉर्डर पे चल रहा है। इसलिए हमें मल्टीपोलर वर्ल्ड में हमारी पोजीशन बहुत ही चैलेंजिंग है। हमें आगे बढ़ने के लिए बहुत फास्टर इकोनॉमिक डेवलपमेंट 20-30 साल का चाहिए, हमें सोशल कोहेशन चाहिए, हमारा डोमेस्टिक कंडीशन बहुत ही यूनाइटेड होना पड़ेगा, और फिर हमारी फॉरेन पॉलिसी भी बहुत ट्यून्ड होनी पड़ेगी ग्लोबलाइज वर्ल्ड से, तब जाके शायद हम एक सुपर पावर जैसा बन सकते हैं जो हम एस्पायर करते हैं। 2017 का क्वेश्चन मुझे लगता है रिपीट किया जा सकता है, critically evaluate India's position in contemporary multipolar world. So students, thank you very much. ये मेरा एक छोटा सा प्रयास था आपको एक रिटर्न करने का, क्योंकि आपने इतना रिक्वेस्ट किया था। Thank you very much, good luck, bye. आप मुझे लिख सकते हैं इस एड्रेस पे, मैं आजकल काफी मेल आपके रिसीव कर रहा हूं, थैंक यू फॉर दैट, और मैं रिस्पॉन्स भी करने की पूरी कोशिश करता हूं। Please write to me, thank you.